हेलो गाईज आज हम नवदेवी द्याले का OMR सीट भरना सिखेंगे जिसका एकजांग कल याने की 29 अप्रेल 2030 को कंडक्ट होने जा रही है आईए देखते हैं कैसे कैसे इसको हमको फिल करना है और आप लोग step by step एक भार इसे प्रेक्टिस कर लिजेगा ताकि वहाँ पे जाने में चाने पर कोई प्राब्लम आपको न होने पाए और ऐसी वीडियो अगर आप पाना चाहते हैं तो प्लीज इस चैनल को आप जरू सब्स्राइब कर लिजेगा बेल ऐको प्रेस कर लिजेगा ताकि कोई भी ऐसी वीडियो आपको मिले तो आपको सबसे पहले मिले आईए जैसे में अंसर सीट पर क्या दिया है ओए ओमर सीट है क्या है यह आपका ओमर सीट है देखें ओमर सीट क्या है पहला दिया है रोल नंबर क्या रोल नंबर फिर अभियरती का नाम दिया है पिर पीता जी का नाम दिया है तो इसको हमको फूल पिल करना है जैसे रोल नंबर क क्या है एड्मिट कार्ड में देखिए एड्मिट कार्ड में रोल नमबर या अनुक्रमांक नमबर तो एड्मिट कार्ड में रोल नमबर कहां यहां पर यह आपका रोल नमबर है कि यह आपका रोल नमबर है टीक है क्या है आए फिल करते इसको यानि कि अब यहां पर फिल करेंगे इसमें फिल करते हैं तो अनकुर्मांग नंबर क्या है आपके तो अनकुर्मांग नंबर हम फिल कर लेते हैं देखिए रोल नंबर यहां पर फिल कर लिए हैं यह ध्यान रखना है कि सारे को जो हम फिल करेंगे उसको बाल पेन का यूज कर बाल पिन यानि कि नीला और बुला नीला और ब्लैक पिन वह क्या होना चाहिए यह आपको बाल पिन की रूप में ही वानी जाती है ठीक यह भी बाल पिन है इसका भी वाफ चाहे तो अभियर्थी यूज कर सकते हैं उसके बाद यहां अभियर्थी का नाम बढ़ेच्चरों मे पिता जी का नाम बढ़ेच्चरों में तो जो नाम दिया रहेगा वह हम यहाँ पे फिल कर लेते हैं क्या करते हैं जो नाम दिया है वह आपको हम फिल कर लेते हैं यह फिल करते हैं देखें नाम को कैप्टलेटर में भरना है नाम मैंने भर दिया है अब पिता जी का नाम भी capital letter में भरना है जो admit card में दिया हो इसके भरने के बार अब main क्या आता है यह box भरना क्या me box भरना जो roll number है यानि कि 1732172 अगर यह आपका roll number है तो इसको हमको 1 के सामने इस 1 को हम circle करेंगे इस type से फिर 7 के सामने 7 को जैसे circle किया गया है इसी तरह यहाँ यहाँ पर 3 को किया गया है फिर 2 को किया गया है फिर 1 को किया गया है फिर 2 को किया गया है फिर यहाँ पर देखिए 7 को किया गया है तो इस तरीके से हमको तो यह सब चीह को बहुत अच्छे तरीके से भरना है कोई भी देखे गलती न होने पाए अगर कोई गलती हो जाती है तो आप वहाँ पे टीचर से पूछ सकते हैं अब को कर दीचर से करेंगे आगे दिखें कि यहां दिया हुआ है किया अगर आपका राज जिला खंड 01 केंद्र वन है तो आप इसको चूज करना तो यह हम कैसे चूज करेंगे जैसे यहां पर देखे दिश्टिक 57 दिया है उसका 7 दिया है फिर उसके बादि स्टेट कविदे जिया है तो इस तरीक्ते 시 कोड को जो हमारा कोड है उसको डाल देंगे जैसे 03 है लास्ट का डिजिट डालना है क्या लास्ट का डिजिट डालना है यानि 24 है तो 24 हो जाएगा यहां पर फिर डिस्टिक का कोड कितना है डिस्टिक का कोड कितना है 56 ते 56 हो जाए बलाक का कोड कितना है 07 तो 07 सेंटर का कोड कितन तो इस ट्रीट को डिए वह आपका इस्टेट यानि कि 24 यहां पर जैसे कि 24 हो गया क्या हो गया 24 तो इस तरीके से 24 यहां पर फिल कर देंगे 24 फिल कर देंगे ठेक है अब यहां से 56 07 उठाकर इस सारे ब्लोक में हम डाल देंगे उसके बाद इस तरीके से अगर हम करेंगे और चारो अपसन से क्या चुनना है एक ही अपसन चुनना है जो कि सरकल से बाहर ढाब नहोने पाएगा अप सरकल से बाहर नहोने पाए ठीक है दूसरा का एए है इस प्रकार से आप सरकल करके पूरे कोशन को अच्छे से करियेगा और कोई वेगर समस्या आपको आती है तो आप पुरनत टीचर को teacher से बात करके तो समस्यक अपना समधान कर सकते हैं आपको सारा चीज़ समझ में आ गया हुआ अगर कुछ नहीं भी समझ में आता है तो आप comment करके पूछ सकते हैं Thank you